नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। इसी साल जनवरी महीने में मुंबई के मीरा रोड पर हुई हिंसा के मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट में आज सुनवाई हुई। इस मामले में मुंबई पुलिस ने हाई कोर्ट में अहम टिप्पणियां की। मुंबई पुलिस ने बॉम्बे हाई कोर्ट को यह बताया कि रोहिंग्या, बांग्लादेशी या फिर जिहादी शब्दों का इस्तेमाल करना भारत में रहने वाले मुस्लिम समुदाय के खिलाफ नहीं है। दरअसल पुलिस ने BJP नेता नितेश राणे, टी राजा और साथ ही गीता जैन के खिलाफ धारा दो सौ पिचानवे ए यानी धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाना ये नहीं लगाने के अपने फैसले को सही ठहराया है। दरअसल बॉम्बे हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी जिसमें नितेश राणे, गीता जैन और टी राजा पर पुलिस ने दरअसल दो सौ पिचानवे ए नहीं लगाई, उसको लेकर सवाल उठाए गए थे, जिसके बाद जिस पर न्यायमूर्ति रेवती मोहिते और न्यायमूर्ति श्याम चंदकवास की खंडपीठ चार अलग-अलग जगह मुंबई में घाटकोपर, मानखुर्द और मालवाली और इसके अलावा मीरा भयंदर में कश्मीरा, इस पूरे दरअसल मामले को लेकर जो मामला जनवरी का है इसी साल कि वहां पर मुस्लिम समुदाय के खिलाफ आपत्तिजनक और घृणा भरे भाषण दिए गए। इस मामले में नितेश राणे और अन्य BJP नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग करने वाली याचिका पर सुनवाई कर रही थी, लेकिन उस पूरी याचिका को लेकर मुंबई पुलिस ने ये बड़े बयान जो है हाई कोर्ट में दिए हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि दरअसल जो बयान उनकी तरफ से दिए गए वो भारत में रहने वाले मुस्लिमों के खिलाफ बिल्कुल नहीं थे। जिस तरीके से याचिकाकर्ता आरोप लगा रहे हैं, दरअसल याचिकाकर्ता के द्वारा उनकी याचिका में जो घाटकोपर में भाषण दिया गया था उस भाषण के कुछ अंश जो हैं वो हाई कोर्ट में दिखाई, जिसमें नितेश राणे ने मुस्लिम समुदाय के खिलाफ रोहिंग्या, बांग्लादेशी और कई अन्य भड़काऊ शब्दों का इस्तेमाल किया गया था, ये आरोप लगाया। इसलिए पीठ से अनुरोध किया कि घाटकोपर, मानवाली और कश्मीरी में भी राणे के खिलाफ दो सौ पिचानवे ए लगाई जाए। जहां तक BJP नेताओं टी राजा और गीता जैन का सवाल है, उन्होंने कश्मीरी में राणे के साथ भाषण दिया था। तो कुल मिलाकर ये भाषण से जुड़ा एक मामला है जिसमें ये दरअसल अनुरोध जो है कोर्ट से किया गया कि नितेश राणे ने चार जगहों पर ये भाषण दिया है, तो ऐसे में चार अलग-अलग जगहों पर उन पर दो सौ पिचानवे ए के तहत ये केस दर्ज होना चाहिए। इस तर्क का विरोध करते हुए सरकारी वकील हितेन विनेगवार की पीठ ने कहा कि भाषण में बांग्लादेशी, रोहिंग्या आदि शब्द का इस्तेमाल किया गया था, इसलिए धारा दो सौ ए लागू करने का इसमें कोई मामला नहीं बनता। उन्होंने पीठ को यह भी बताया कि धारा दो सौ पिचानवे ए केवल मानखुर्द पुलिस स्टेशन में दर्ज एफआईआर में लागू की जाती है, जहां मुस्लिम समुदाय के खिलाफ विशिष्ट आरोप लगाए जाते हैं। इसके अलावा उन्होंने जो पीठ थी हाई कोर्ट की उसको बताया कि घाटकोपर में दर्ज एफआईआर में राणे और सुभाष अय्यर के खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, एक सौ तिरपन बी, पाँच सौ चार और पाँच सौ छह ही लगाई गई है। मानवाली में पुलिस ने राणे और अन्य के खिलाफ आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए, पाँच सौ चार, पाँच सौ छह और एक सौ अट्ठासी के तहत ये एफआईआर दर्ज की है। काशीमीरा पुलिस स्टेशन में धारा एक सौ तिरालीस, एक सौ उनचास के तहत एफआईआर दर्ज की गई है और आरोप पत्र भी दाखिल किया गया है। विनय कुमार जो कि सरकारी वकील थे, उन्होंने न्यायाधीशों को बताया कि उन्होंने कहा कि उक्त जो एफआईआर है उसमें धारा एक सौ तिरपन ए और एक सौ तिरपन बी लगाने की परमिशन मांगी गई है। तो ये तमाम सुनवाई जो है कोर्ट में हुई, जिसमें तमाम जानकारी जो है वो सरकारी वकील के जरिए कोर्ट में दी गई और बयान को रिकॉर्ड पर लेते हुए न्यायाधीशों ने याचिका का निपटारा करते हुए कहा कि याचिका में की गई अधिकांश प्रार्थनाएं पूरी कर दी गई है। पीठ ने ये आदेश में कहा कि मुंबई और मीरा भयंदर में पुलिस विभाग के बड़े अधिकारियों द्वारा धारा दो सौ पिचानवे ए लागू न करने का सचेत बयान दिया गया है। हम उस बयान को स्वीकार करते हैं। याचिकाकर्ताओं को उचित मंच के सामने उचित चरण यानी आरोप तय करने पर धारा दो सौ पिचानवे ए लागू करने की मांग करने की परमिशन दी जाती है। ये पूरी सुनवाई जो है वो महाराष्ट्र के मुंबई में जो इसी साल जनवरी में घटना हुई, जो भाषण दिए गए उसको लेकर दरअसल पूरी सुनवाई कोर्ट में हुई, जिसमें मुंबई पुलिस की ओर से कई बड़ी दलीलें जो है कोर्ट में दी गई, कई बड़ी बातें कही गई इस पूरे मामले पर। इस पर वरिष्ठ वकील गायत्री सिंह ने पीठ से अनुरोध किया कि याचिका को लंबित रखा जाए क्योंकि महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव शुरू होने वाले हैं। इस पर सिंह ने पीठ से कहा कि मैडम कृपया इसे लंबित रखें, साथ ही अगर धारा दो सौ पिचानवे को अब नहीं जोड़ा गया तो वो आरोप पत्र दाखिल करेंगे और बाद में कहेंगे कि अब वो उक्त प्रावधान नहीं जोड़ सकते हैं। तो ये पूरी सुनवाई जो है इस तरीके से कोर्ट में हुई और इस पर न्यायमूर्ति मोहिता डेरे ने कहा कि ऐसा नहीं होगा, हम जानते हैं कि कानून क्या है, आपको उक्त धारा लागू करने की स्वतंत्रता दी गई है, यहां तक कि आगामी चुनावों का सवाल है तो ये कार्रवाई एक अलग कारण इसका हो सकता है। मैं आपको जानकारी दे दूं कि दरअसल ये पूरा मामला जिस पर बॉम्बे हाई कोर्ट में सुनवाई हुई, आ, साथ ही इन टिप्पणियों के साथ पीठ ने इस याचिका का निपटारा कर दिया। लेकिन ये पूरा मामला है क्या? दरअसल अयोध्या राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के एक दिन पहले जब पूरे देश में जश्न का माहौल था, तब मीरा रोड सामुदायिक संघर्ष के लिए सुर्खियों में आया था।
और ये आरोप लगे थे BJP के नेताओं पर कि उन्होंने जो है भड़काऊ भाषण दिए हैं, उन्होंने मुस्लिमों पर टिप्पणी की है, लेकिन रोहिंग्या जैसे शब्दों का इस्तेमाल जो है वो किया गया था। मीरा रोड के नया नगर इलाके में राम मंदिर शोभा यात्रा निकाल रहे लोगों पर हमला बोला गया था। इसके बाद इलाके में काफी ज्यादा तनाव वहां पर फैल गया था। पुलिस ने बाद में सत्रह और दो और लोगों को अरेस्ट किया था और तेईस जनवरी को स्थानीय नगर पालिका की तरफ से अवैध निर्माण पर बुलडोजर एक्शन भी वहां पर किया गया था। पुलिस ने जब कार्रवाई की थी तब जो एआईएमआईएम समेत दूसरे संगठनों ने एक तरफा कार्रवाई का आरोप लगाया था। अब पुलिस ने BJP नेता नितेश राणे और विधायक जो थे वहां की गीता जैन के खिलाफ दरअसल साक्ष्य पेश करने के लिए कहा था, जिसके बाद जो है सबूत पेश किए गए। पुलिस ने इनके खिलाफ दो सौ पिचानवे ए के तहत मुकदमा दर्ज नहीं किया और यही वजह रही कि यह पूरा मामला कोर्ट में पहुंचा। लेकिन पूरे मामले को लेकर अब पुलिस ने साफ तौर पर यह कहा कि दरअसल भारत में रहने वाले मुस्लिम समुदाय के खिलाफ उनका कोई बयान नहीं था, क्योंकि कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को राजनीतिक तूल देने की कोशिश की गई, तमाम तरह के आरोप लगाए गए ताकि BJP नेताओं को जेल में डाल दिया जाए। लेकिन वहां पर इस पूरे मामले को लेकर काफी जो कह, कह सकते हैं कि सियासी बवाल हुआ था। लेकिन अब कोर्ट में कई ऐसे जो है टिप्पणियां जो सरकारी वकील के जरिए की गई, जो कि साथ ही जो जज हैं उनकी तरफ से इस पूरे मामले में टिप्पणियां करते हुए इस पूरे मामले का निपटारा कहीं ना कहीं इन याचिकाओं का करने का निर्देश जो है कोर्ट की तरफ से दे दिया गया है और इस तरीके से इस पूरे मामले में ये कार्रवाई हुई है। जहां पर जाहिर तौर पर नितेश राणे की अगर बात की जाए तो एक ऐसे नेता महाराष्ट्र में BJP के हैं जो कहीं ना कहीं सुर्खियों में अपने बयानों को लेकर बने रहते हैं। कई ऐसे दूसरे मामले भी नितेश राणे पर हैं जहां वो अपने भाषण को लेकर सवालों के घेरे में आते हैं। लेकिन जहां तक इस पूरे मामले की बात है जिसमें एक तरफा कार्रवाई की बात जो है वो की जा रही थी, लेकिन अब कोर्ट में जब ये पूरा मामला पहुंचा तो कुछ इस तरीके से टिप्पणियों के साथ पीठ ने इस पूरे मामले में जो याचिकाएं थी उनका निपटारा किया और पुलिस ने भी ये स्पष्ट कर दिया कि जहां पर जिस धारा की जरूरत थी वो धाराएं लगाई गई हैं और साथ ही इस तरीके से इस पूरे मामले पर कार्रवाई हुई है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।